हम देखेंगे कहाँ जाते हैं और विसल भी पहन ली उन्होंने। आप देखिए, ये देख
मैंने उसको ट्रेन किया फिर बाद में ये लोग सब उन, उनको फॉलो करते
गुरु का नया एपिसोड और आपका स्वागत करता हूं मैं जो आप लोगों का दोस्त। दोस्तों, आप लोगों से कहा था कि सूरत नवसारी की हम विज़िट करेंगे, तो आप लोगों ने बहुत बार अनूप पटेल का नाम मेरी चैनल पे देखा होगा। आज मैं खुद उनके पास पहुंचा हूं। जिसका भी वीडियो दोस्तों मैं पहले चैनल पे लाता हूं, मैं उनके वहां ज़रूर जाता हूं और वीडियो बनाता हूं। तो अनूप भाई का घर बहुत खूबसूरत है, जैसे कि मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, खूबसूरत एक घर है। तो अनूप भाई से बातें करते हैं। तो अनूप भाई कैसे हैं आप?
अच्छा है अज्जू भाई मेरे।
तो अनूप भाई, ये आपका पहले तो बर्ड तो आप खूबसूरत पालते ही हैं, आपका ये घर के ऊपर आपने क्या किया है?
मैंने घर पे ऊपर पत्थर वेल लगाई है, वो यूट्यूब में देखा तो छिपकली वेल भी उसको बोलते हैं।
अच्छा, छिपकली, छिपकली जो दीवार पे लगती है।
हाँ लते हाँ।
अच्छा, चिपक के।
हाँ चिपक के वैसे इस तरह से वो चिपक जाती है वो।
अच्छा, तो ऑटोमेटिकली बढ़ती है आगे, और दीवार पे भी ऑटोमेटिकली वो प-, पकड़ बना लेती है।
हाँ वो ऑटोमेटिकली बढ़ती है। हाँ हाँ दीवार पे भी ऑटोमेटिक पकड़ लेती है वो।
ठीक है, तो दोस्तों खूबसूरत सा इनका घर है। ऐसा लगता है कि जैसे कुछ जूठा लग रहा है या कुछ प्लास्टिक का लगा है, लेकिन प्लास्टिक का नहीं, ओरिजिनल है। मुझे भी वीडियो में यही लगता था। और आसपास हरे भरे खेत हैं। तो, अ, अनूप भाई से मेरा फेवरेट सवाल दोस्तों कि कितने साल से आप बर्ड्स पाल रहे हैं?
मेरे को चार पाँच साल हो गए। पहले मैं कबूतर पालता था, फिर वो भी सब मेरे हाथ पे बैठते थे।
अच्छा,
फिर को मैंने डव आता है ना होली, वो भी मैंने ट्रेन किया था।
ओके, हम्म हम्म, ओके,
इस तरह से मेरे को फिर बाद में मैंने कॉकाटेल पहली बार मैंने फ्री फ्लाई करवाया था।
ठीक है। तो दोस्तों आपने देखा होगा कि अभी बहुत सारे यूट्यूबर फेमस हैं जो फ्री फ्लाई बर्ड को ट्रेन करते हैं, उड़ाते हैं, उसके साथ वो फेमस हुए हैं। अनूप भाई ने कोकाटेल आगे उड़ाया था, कोकाटेल जो है बाइक के आगे उड़ रहा था, यहीं, यहीं पर पीछे, मेरे पीछे सड़क आप देख सकते हैं जहाँ पर जा रही है, और वहाँ से ये यहाँ तक आई थी। तो बहुत अच्छी एक एक्सपर्टीज़ है। चलिए उनके बर्ड्स देखते हैं और बहुत सारी बातें करते हैं। मुझे पता है आप लोग सीखना चाहते हैं कि कैसे इनको ट्रेनिंग दी जाती है, वो भी हम सेकंड एपिसोड में बात करेंगे, लेकिन आज इनका घर और इनके प्यारे से बर्ड्स देखते हैं। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। वैसे नवसारी डिस्ट्रिक्ट के अंदर चिखली है, चिखली में मैं फार्म कवर करने आया था तो यहाँ पे भी आया हूँ। अब ये देखिए, ये वेल आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत है। चिखली धर्मपुर हाईवे पे इनका छोटा सा ये गांव है, बहुत ही सन्नाटा है, बहुत ही मज़ा आए ऐसा है। आप देखिए कितने खूबसूरती से, और यहाँ पे देखने में मज़ा ये है कि दीवार पे अगर, अगर आप देखेंगे तो दीवार पे बहुत अच्छे से चिपकी हुई है ये, ठीक है। और वहाँ पे हमें स्टैंड भी दिख रहा है जिसपे अनूप भाई ज़्यादातर अपने बर्ड्स को ट्रेन करते हैं। ऊपर देखिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, खूबसूरत घर के साथ खूबसूरत बर्ड्स भी दिखाते। देखिए ऊपर वहाँ पे भी चली गई है छत पे, बहुत अच्छा लग रहा है। तो ये ट्राई करिएगा दोस्तों। मैं जब अपना खुद का घर होगा तब ट्राई करूँगा, अभी तो फ्लैट में रहते तो फ्लैट में तो कुछ ट्राई कर नहीं सकते, ठीक है। यहाँ पे भी नीचे इन्होंने लगा दिया है, तो यहाँ पे भी देखो इसने कवर करना शुरू कर दिया है।
तो दोस्तों पीछे बरामदे में हम आ गए हैं और बर्ड ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो है बर्ड ये ट्रेनर है, ये बर्ड ब्रीडर नहीं है, ठीक है। काफ़ी लोग बोलेंगे कि बर्ड तो इतने ही है, लेकिन ये इनके, हम इनके पास आए हैं इनके बर्ड की ट्रेनिंग देखने के लिए। हम आपको खोल के दिखाएंगे, थोड़ा सब्र रखिए, अभी साढ़े चार ही बजे हैं, साढ़े चार बजे में बहुत धूप है इसलिए। देखिए अनूप भाई ने अभी तक मेरी चैनल पे क्या क्या लाए हैं। अनूप भाई मेरी चैनल पे दोस्तों सन Conure आपको फ्री फ्लाई आसमान में, खुले आसमान में छोड़ दिया, किलोमीटर दो किलोमीटर तीन किलोमीटर दूर चले जाएंगे और आएंगे। मेरी ही चैनल पे cockatiel उन्होंने मुझे गिफ्ट किया था। हालांकि दोस्तों एक सैड न्यूज़ है कि वो कोको अभी मेरे, हम मेरे पास नहीं है, वो एक्सपायर कर गया। मैं जब लखनऊ गया था तो शायद मम्मी की कोई प्रॉब्लम हुई, उसकी वजह से वो एक्सपायर हो गया, ठीक है। यहाँ पे भी cockatiel है, देखिए ये भी हैंडटेम है,
नहीं नहीं, ये सब वाइल्ड है, इसमें हाँ ब्रीड करते हैं।
ये सब वाइल्ड है, ये सब ब्रीड। और सन Conure
सन Conure टेम है, सब फ्री फ्लाई है।
फ्री फ्लाई टेम है, ठीक है।
हाँ।
तो अनूप भाई अपने पास क्या क्या, आपके पास क्या क्या ट्रेन चीज़ मिल जाएगी मतलब?
मेरे पास अवेलेबल में सन Conure में अभी फीमेल है और कॉकटेल मेरे पास तीन पीस है, उसमें अल्बिनो है और वाइट फेस में पल है और लूटिनो में है।
हाँ ठीक है, ठीक है, तो अपने नंबर दे दीजिए।
Nine eight seven five two zero double two two three.
तो दोस्तों आप अनूप भाई को कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल भी गर्मी नहीं है। अगर ये फ्लैट में मैं कहूँ तो मेरे मेरे रूम में गर्मी होती है, लेहा, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल भी गर्मी नहीं है, आप देख सकते हैं, बहुत खूबसूरत। तो ये वेंटिलेशन आप देख सकते हैं, आप वेंटिलेशन ऐसे आपको करना है, ठीक है। तो अगर आपके पास बहुत ज़्यादा कोई चीज़ नहीं है तो भी आप लोग जो है वो बर्ड्स रख सकते हैं और इतनी आसानी से। बर्ड कितना एंजॉय कर रहा है। पीछे आम के खेत हैं, बगल में गन्ने का खेत है, आम आम और गन्ने के खेत के साथ दूसरे बहुत सारे सनफ्लावर के पौधे वगैरह भी लगाए हुए हैं, जिससे बर्ड्स को बड़ा मज़ा आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और, और कुछ सवाल करते हैं। तो अभी तक आप कौन से कौन से बर्ड पे काम कर चुके हैं अनूप भाई?
अभी मैं कॉक लव बर्ड पे भी मैंने किया था और अभी नहीं, फ्री फ्लाई वो ब्रीडिंग के लिए रखा था मैंने, फिर बाद में कॉकटेल में आया।
ओके, उसको भी फ्री फ्लाई किया था, ठीक। फ्री फ्लाई में आपने कौन सा कौन सा किया है?
फ्री फ्लाई में मैंने पहले कॉकटेल किया था, फिर बाद में मैंने सन Conure किया, फिर अफ्रीकन ग्रे भी मैंने किया है।
ठीक है, अफ्रीकन ग्रे भी किया है।
हाँ।
दोस्तों अफ्रीकन ग्रे का वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो इनके क्लाइंट ने करवाया था। तो अगर आप चाहते हैं, देखिए अनूप भाई तो एक साधारण परिवार से है, तो क्या है कि अफ्रीकन ग्रे जो है वो बहुत महंगा आता है, कम से कम साठ से सत्तर हज़ार का एक अफ्रीकन ग्रे आता है। तो ये एक महंगा बर्ड है और इसमें भाग जाए या मर जाए तो दिक्कत होती है। तो आप अगर कॉन्ट्रैक्ट पे इनको देना चाहते हैं, पूरा बर्ड आपको लेके आना है, सेल्फ फीड या सपोर्ट फीड पे होना चाहिए, सिर्फ एक टाइम फीडिंग के ऊपर। तो उसके बाद वो ट्रेनिंग देना स्टार्ट करेंगे, वो पूरा ट्रेनिंग देंगे और आपको आपका बर्ड वापस करेंगे। अगर खुदा न खास्ता आपके बर्ड को कुछ हो जाता है तो वो आपको वीडियो वगैरह सब देंगे और उसमें भी उनकी तरफ से एक ऑफर है जी। अगर मर जाता है तो क्या
मैं जो उसके पास से कॉस्ट लेता हूँ वो नहीं लूँगा।
अच्छा, मतलब कि जो आप उससे फीस लेने वाले वो फीस नहीं लेंगे।
हाँ हाँ और मैं प्रूफ के साथ बता देता हूँ कि ये हुआ है, उसको पिक्चर या वीडियो भी मैं दे दूँगा शाम।
हाँ, उसको आप बॉडी भी वापस दे सकते हैं ना।
हाँ हाँ।
तो आपके मतलब के दोस्तों रिंग पहनाई जाती है बर्ड्स को, मैं देखे दिखा देता हूँ आपको। दोस्तों रिंग पहनाई जाती है, तो रिंग पे से आप वो वो रिंग कैसी होती है, या तो काट के निकाली जा सकती है, या तो पाँव काटना पड़ेगा या रिंग काटनी पड़ेगी, ठीक है। ऐसे ही रिंग निकलती नहीं है, तो क्लोज रिंग का आपका बर्ड होगा तो आपको टेंशन नहीं है, वो आपको आपके बर्ड की बॉडी वापस मिल जाएगी। लेकिन अनूप भाई अपनी तरफ से नुकसान आपका हुआ है तो वो खुद का भी नुकसान झेलने को तैयार है। वो आपका जो भी बर्ड हो, चाहे वो ब्लू एंड गोल्ड मकाओ हो, चाहे वो आपका संचिक Conure हो या सन Conure हो या कोई भी बर्ड हो, ठीक है, वो अपनी फीस भी नहीं लेंगे और उसको जो हैंड फीडिंग कराए उसका भी चार्ज नहीं लेंगे।
हाँ हाँ नहीं।
तो उनको नुकसान, उनको भी नुकसान होगा, अच्छा खासा नुकसान उनको भी होगा, ठीक है, सिर्फ आपको नहीं होगा। तो ये एक अच्छी सी चीज़ है, क्योंकि ट्रेन करना इतनी आसान बात नहीं है, इसके पीछे दोस्तों बहुत टाइम लगाना पड़ता है। तो अनूप जी, ये हम ट्रेनिंग के बारे में तो दूसरा वीडियो बनाएंगे, लेकिन ये ट्रेन करने में कितना टाइम लगता है, कितने दिन लगते हैं?
वो तीन महीने जैसे लग जाते हैं, छोटा बेबी होता है तो पूरी ट्रेन करना हो तो मेरे को।
तीन महीने लग जाते हैं प्रॉपर, फिर प्रॉपर, और फिर उसके बाद भी टाइम तो देना ही होगा ना, जो जो लेगा या आपके पास होगा तो।
हाँ हाँ प्रॉपर फ्री फ्लाई। वो टाइम वो अब हाँ हाँ वो क्या है ना कि आप उसको थोड़ा सा पैक वो टाइम तो रहेगा लेकिन उसको प्रैक्टिस करवाना ज़रूरी है थोड़े टाइम।
अच्छा।
हाँ, साल जैसा तुम कराओगे तो फिर देख कुछ देखने का नहीं रहेगा।
हम्म।
फिर वो अपने आप वो अपने आप वो समझ जाएगा कि क्या करने का। उसको घूमने के लिए ले जाओगे आप नए नए लोकेशन पे तो भी वो घूम कर फिर से आपके पास आ जाता है।
हम्म।
मैं शाम के टाइम उसको लेके जाता हूँ घूमने के लिए, फिर भी वो घूम के फिर आ जाते हैं।
हाँ।
उसको मैं डिलीवरी केज में लेके जाता हूँ, फिर बाद में वो सब आ जाते हैं मेरे पास। ये सन Conure है मेरे पास, अगर घर में संचिक भी है और cockatiel भी है फ्री फ्लाई में।
अच्छा। ठीक है। तो दोस्तों बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन थी, ये इतना आसान काम नहीं है। तीन महीने का आप अगर रोज़ का भी दोस्तों कितना टाइम देना पड़ता होगा वो भी पूछते हैं, रोज़ कितना टाइम अंदाजे आपको देना होता होगा?
मैं आधा घंटा सुबह देता हूँ और ज़्यादा रहेगा तो एक घंटा रहता है। और शाम के टाइम तो मेरे पास ज़्यादा टाइम रहता है तो मैं ढाई घंटा दो घंटा जैसा मैं उसको देता हूँ। ग्राउंड
मतलब दो तीन घं-, तीन घंटे मिनिमम दिन में देने हैं।
हाँ हाँ ग्राउंड में लेके जाता हूँ उसके साथ।
ठीक है। तो दोस्तों इतना टाइम जनरली हमारे पास सैटरडे संडे के अलावा नहीं होता है, रोज़ आपको देना होता है। और मैं चाहता हूँ मेरे अनूप पटेल को, जैसे आपने सुल्तान भाई को दोस्तों एक किंग बनाया है गुजरात का, और मुझे फ़ख्र होता है कि वो मेरी चैनल से फेमस हुए, मेरी चैनल से आज इतना उनका नाम है, ठीक है। तो गुजराती होने की वजह से अनूप भाई को भी बहुत सपोर्ट करिए। एक के क्या नाम है,
A K four A K forty seven birds trainer.
A K forty seven birds trainer के नाम से इनका इंस्टाग्राम पे अकाउंट है। मैं भी कभी कभी रील डालता हूँ, कोलाबरेट करता हूँ, तो आप उनसे इंक्वायरी कर सकते हैं, उनके नंबर भी वहाँ पे आपको मिलेंगे। तो ये एक ट्रेनिंग से रिलेटेड वीडियो था। अब एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है दोस्तों, कोकाटेल की ब्रीडिंग में अगर अंडा थोड़ा सा क्रैक हो जाए तो क्या कर सकते हैं, सिर्फ कोकाटेल नहीं किसी भी। तो जी अनूप।